हेलो बच्चों, बच्चों अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड एक्सरसाइज 7.2 का। देखिए क्वेश्चन क्या है कि ABC is an isosceles triangle. एक ए बी सी एक ट्रायंगल गिवन है जो कि क्या है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, in which altitudes B E and C F. देखो C F altitude and B E altitude. Altitude क्या होता है कि जिस साइड पे जाके वो इंटरसेक्ट करेंगे वहां पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो देखो सी एफ कहाँ पे जाके इंटरसेक्ट किया, एफ पे, इधर इस ए बी पे, तो वो 90 डिग्री का बनाया। ऐसे इसने यहाँ पे 90 डिग्री का बनाया। Okay, are drawn to equal side A C and A B. तो इक्वल साइड हमें बता दी गई है, ए बी एंड ए सी हमारी इक्वल साइड है आइसोसेलेस ट्रायंगल ए बी सी के अंदर। ओके, देन कहता है show that these altitudes are equal, यानी कि <coughs> ऑल्टीट्यूड कौन कौन से है, सी एफ एंड बी ई, हमें ये बताने दोनों इक्वल है। तो चलो कर लेते हैं। सबसे पहले देखो हमें गिवन क्या है, हम वो लिखेंगे। तो गिवन हमारे पास जो आइसोसेलेस ट्रायंगल है उसकी वजह से हमें गिवन आ गया A C equal to A B, यही है, ठीक है जी। देन हमारे पास जो एंगल है देखेंगे आप, एंगल हमारे पास B F C equal to हमारे पास एंगल सी एफ बी, हम कह सकते हैं क्या 90 डिग्री के ऑल्टीट्यूड की वजह से, ठीक है जी। चलो अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, हमें आ, क्या शो करना है बच्चों, हमें करना है कि सी एफ एंड बी ई आपस में इक्वल है। क्यों? क्योंकि ये ऑल्टीट्यूड है उसको हमने इक्वल बोलने के लिए कहा गया है। तो हमें ये प्रूफ करना है। तो हम क्या करते हैं इसके अंदर देखिए, हम ट्रायंगल कंसीडर करेंगे यहाँ पे दो, प्रूफ के अंदर आ जाइए कि इन ट्रायंगल, देखिए यहाँ पे हम ट्रायंगल लेंगे A B E, A B E and triangle A F C, A F C. क्यों? क्योंकि भाई ये जो साइड है कंप्लीटली इन्हीं के अंदर पड़ रही है, तो हमने इनको ले लिया, ठीक है। चलिए अब देखो triangle A B and A F C के अंदर अगर आप देखोगे तो हमारे पास ये एंगल, ओके बच्चों ये एंगल क्या है, angle A equal to angle A. क्यों बच्चों, कॉमन एंगल हो गया ना दोनों में, ओके जी, ठीक है जी। अब आप ए बी ई के अंदर देखोगे तो हमारे पास एंगल जो है A E sorry angle A triangle A B है ना, ए बी ई, तो इसके अंदर आप एंगल देखोगे ए ई बी, ठीक है जी, ये वाला एंगल ये क्या है 90 डिग्री का, ओके जी। और दूसरे वाले ट्रायंगल में देखो ए एफ सी के अंदर एंगल ए एफ सी, ये वाला एंगल बच्चों ये क्या है, ये भी 90 डिग्री का होगा ना। क्यों भाई? क्योंकि हमारे पास ये दोनों ऑल्टीट्यूड थे, तो इस वजह से अब ये दोनों इधर के भी 90 डिग्री होंगे, तो 90 डिग्री ईच हो गए। ओके ठीक है, तो एक एंगल आ गया, एक एंगल आ गया। अब एक क्या करेंगे हम, देखोगे आप, आपको एक चीज गिवन है A B equal to A C given है ना ये, तो आपके पास दो एंगल एंड एक साइड आ गई। तो अगर आप देखोगे साइड हमारे पास ये है और इस साइड के ये एंगल और हमारे पास इधर का ये एंगल और ये एंगल इक्वल आ रहा है। तो यहाँ पे आपके पास देखो हम क्या कहेंगे, triangle A B E congruent आया किसके बच्चों, ट्रायंगल ए एफ सी के। क्यों आया, कई बार कंफ्यूजन आती है, तो आप एक ट्रायंगल निकाल लो इसके अंदर से पहले, ए बी ई, ठीक है, आप ऐसे निकालो ए बी ई। कई बार देखो कंफ्यूजन क्या होती है कि हम एंगल एंगल साइड लिखे या एंगल साइड एंगल लिखे, ये कंफ्यूजन होती है ना। तो आप देखो सबसे पहली चीज एंगल आपका कौन सा है, ये वाला, साइड कौन सी सबसे पहले बताओ, ए बी की ये वाली, ठीक है जी, कॉरस्पॉन्डिंग सेम रहेगी। देन देखो एंगल कौन सा, A E B, A E B ये वाला, ओके। तो अब देखो आपके पास जो साइड है वो बिटवीन वाली तो नहीं है, यानी कि ये हमारे पास एंगल एंगल साइड से, ओके, ये बच्चों को कंफ्यूजन रहती है, एंगल एंगल साइड की वजह से क्या आया हमारे पास, कॉन्ग्रुएंट आ गया। इतना क्लियर हो गया, ठीक है जी। अब बच्चों अगर ये इक्वल आ रहा है तो हम क्या कह सकते हैं कि हमारे पास जो ये साइड थी A E B, okay wait a minute, B E, हाँ जी, ये side C F equal to B E होगी या नहीं होगी, इसको इधर लिख लीजिए आप चाहे तो, इधर आएगी ये B equal to C F, होगी नहीं होगी, क्यों होगी, सी पी सी टी की वजह से। तो हमारे पास जो ये साइड है आ, ये और ये, ठीक है, ये आपस में क्या आएगी, इक्वल आएगी सी पी सी टी की वजह से, corresponding part of congruent triangle. तो ये हमारे पास क्या हो गया, प्रूफ हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपको एक एक स्टेप में पकड़ना है और ट्रायंगल कौन से लेने, वही जो आपके पास जिसको हमें प्रूफ करना है वो किस में आते हैं वो देखो, नहीं तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगी कि यार इसको लेंगे क्या लेंगे क्या, तो वो चीज़ ना रहे इस वजह से हो सकता है, ठीक है। आप कहोगे कि ट्रायंगल ये भी था हमारे पास, तो अगर इस एफ सी कॉमन था, बट बात है कि हमें गिवन के हिसाब से भी तो देखना पड़ेगा ना कि जो हम चीज़ निकाल सके। तो बी सी हमें कुछ भी गिवन नहीं था, हमें गिवन था ए सी एंड ए बी, तो हमने उसके हिसाब से देख लिया। चलिए तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। डाउट हो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा एंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर लीजिएगा। Thank you.